क्या आपने Jharkhand Digi School App को इंस्टॉल किया है और एक ही मोबाइल से ढेर सारे बच्चों का रजिस्ट्रेशन इसमें कराना चाहते हैं? अगर हाँ तो ये वीडियो आपकी मदद कर सकती है। नमस्कार साथियों, आज मैं आपको इस वीडियो में तीन बातें बताऊंगा। नंबर एक, किस प्रकार से Jharkhand Digi School App को इंस्टॉल करें। नंबर दो, इसमें बच्चों का रजिस्ट्रेशन किस प्रकार करें। और नंबर तीन, एक ही मोबाइल से बहुत सारे बच्चों का रजिस्ट्रेशन आप इसमें किस प्रकार कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आप अपने मोबाइल के नेट को ऑन करें और प्ले स्टोर में जाएं। देखिए यहाँ पर आप प्ले स्टोर देख सकते हैं। प्ले स्टोर को आप क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आप सर्च बार में लिखें Jharkhand Digi School. Jharkhand Digi School आपके सामने इस तरह से आ जाएगी, आप उसे क्लिक करें। उसके बाद देखिए आपके सामने इस तरह का एक पेज खुलेगा, आप इस ऐप को इंस्टॉल कर लें। छोटा सा फाइल है, तुरंत इंस्टॉल हो जाएगा। देखिए इंस्टॉल हो गया। इंस्टॉल होने के बाद आप इसे ओपन कर लेंगे, खोल लेंगे इसे। जैसे खोलेंगे आपके सामने इस तरह का एक पेज खुलेगा। इसमें हमारे माननीय मुख्यमंत्री श्री हेमंत सोरेन का एक पिक्चर भी दिखाई देगा और नीचे देखिए किनारे में लिखा हुआ रहेगा स्किप, आप उसे स्किप कर दें। स्किप करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का एक पेज खुलेगा जिसमें ऊपर में ई विद्या वाहिनी, बीच में झारखंड सरकार का लोगो और नीचे में दिखेगा Jharkhand Digi School. आप उसके बाद लास्ट देखिए सबसे नीचे कंटिन्यू है, आप उस कंटिन्यू को क्लिक करेंगे। जैसे ही कंटिन्यू को क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का एक पेज खुलेगा और यहाँ पर देखिए दो बातें हैं, लॉगिन और रजिस्टर। यदि आपने पहली बार इस ऐप में इन किया है तो पहले आपको रजिस्टर करना पड़ेगा, उसके बाद ही आप इसमें लॉगिन कर सकते हैं। तो फर्स्ट टाइम जो भी आए हैं पहले वे रजिस्टर करेंगे, तो रजिस्टर को क्लिक करेंगे। जैसे ही रजिस्टर को क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का एक पेज खुलेगा जहां पर आपको इन्फॉर्मेशंस फिल करना है। इसमें आपको डिस्ट्रिक्ट का नाम, ब्लॉक का नाम, स्कूल का नाम, क्लास, मोबाइल नंबर और स्टूडेंट का नाम, ये सारा चीज़ को भरने के बाद रजिस्टर को क्लिक करेंगे तो आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। चलिए मैं फटाफट इन सारी चीज़ों को भर लेता हूँ। देखिए यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट, ब्लॉक और स्कूल आपको मिल जाएगा, आपको सिर्फ उसमें सेलेक्ट करके चुनना है। और क्लास भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा, क्लास भी आपको सेलेक्ट करके चुन लेना है। मोबाइल नंबर आपको भरना है। मोबाइल नंबर और नाम लिखने के बाद आप रजिस्टर को क्लिक करेंगे। जैसे रजिस्टर को क्लिक करेंगे आपके सामने दिखेगा रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली नीचे में और आपका रजिस्ट्रेशन हो गया। अब क्या है कि अगर आप लॉगिन करना चाहते हैं और कंटेंट को देखना चाहते हैं तो उसके लिए क्या करेंगे, जिस नंबर से आपने रजिस्टर किया था उसी नंबर को आप फिर से यहाँ पर डालेंगे।
और वो नंबर डालने के बाद जहाँ पर लॉगिन लिखा हुआ है उसे आप टच करेंगे। जैसे टच करेंगे आपके सामने लिखेगा लॉगिन सक्सेसफुल और आपके सामने इस तरह का एक पेज खुलेगा जहाँ पर आपको दिखेगा content of the day, quiz of the day, all content, content by teacher और स्कूल। अब देखिए यहाँ पर जैसे अगर कंटेंट ऑफ द डे देखना है, आज का कंटेंट देखना है, तो आप यहाँ पर जैसे इसको छूते हैं, आप यहाँ छुएंगे तो आपके सामने देखिए लिखा हुआ है नो कंटेंट अवेलेबल, मतलब आज का कोई कंटेंट इसमें अवेलेबल नहीं है। आप अगर ऑल कंटेंट को टच करते हैं तो आपके सामने इस तरह का पेज खुलेगा जहां बहुत सारा कंटेंट आपको दिखेगा। आप जैसे देख सकते हैं यहां पर बहुत सारा कंटेंट है। आप अपने क्लास के अनुसार, सब्जेक्ट के अनुसार कंटेंट को चुन सकते हैं, कंटेंट को देख सकते हैं। ठीक है, अब है कि अगर आप एक ही मोबाइल से ज़्यादा बच्चों का रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं, जैसे कभी-कभी क्या होता है कि एक घर में एक ही मोबाइल है लेकिन उस घर में दो तीन बच्चे हैं, तो एक ही मोबाइल से दो तीन बच्चों का रजिस्ट्रेशन भी आप आसानी से कर सकते हैं। कभी-कभी ऐसा होता है कि एक ही घर में दो तीन बच्चे रहते हैं लेकिन उनके पास एंड्रॉयड सेट, एंड्रॉयड फ़ोन एक ही होता है, तो उस परिस्थिति में एक ही मोबाइल से आप बहुत सारे बच्चों का रजिस्ट्रेशन भी कर सकते हैं। कैसे करते हैं चलिए उसे देखते हैं। तो जैसे अभी आपने देखा कि एक बच्चे का इसमें रजिस्ट्रेशन हो चुका था। अब क्या करेंगे, देखिए उसके लिए ऊपर में तीन लाइन्स हैं किनारे पर, आप उसे टच करेंगे। टच करने के बाद देखिए जो भी बच्चा का आपका रजिस्ट्रेशन था उसका यहाँ पर खुलेगा, आप उसे लॉग आउट हो जाएंगे, आप उसे लॉग आउट कर लेंगे। चलिए उसे लॉग आउट कर देते हैं। जैसे ही लॉग आउट करेंगे तो आप सामने यहाँ पर यस, उसे आप क्या करेंगे, लॉग आउट कर देंगे। लॉग आउट हो गया। लॉग आउट होने के बाद आपके सामने इस तरह का पेज खुलेगा। यहाँ पर फिर से वही प्रक्रिया करेंगे जो प्रक्रिया हमने पहले स्टूडेंट के रजिस्ट्रेशन के लिए किया था। मतलब एक बच्चा का रजिस्ट्रेशन हो चुका है, अगर दूसरा बच्चा का रजिस्ट्रेशन करना है तो फिर हम क्या करेंगे, फिर रजिस्टर हेयर पर क्लिक करेंगे और इस बार हम दूसरे बच्चे का सारा डेटा भरेंगे। चलिए फटाफट हम दूसरे बच्चे का सारा डेटा भर लेते हैं। तो इस बार हमने दूसरे बच्चे का सारा डेटा इंफॉर्मेशन हमने फिल कर लिया। सुरक्षा के दृष्टिकोण से मैंने सारा चीज़ ब्लर किया हुआ है, ये आपको स्पष्ट शायद नहीं दिख रहा होगा। उसके बाद सारा कुछ भरने के बाद फिर से क्या करेंगे, इसे रजिस्टर करेंगे। बस ये हो गया सक्सेसफुल रजिस्टर। इस प्रकार से आप जितने चाहे उतने बच्चे का रजिस्ट्रेशन एक ही मोबाइल से कर सकते हैं और उन सारे बच्चे का कंटेंट आप एक ही मोबाइल से देख सकते हैं। उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें और इसी प्रकार की वीडियो पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।